नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव के लिए पांचवें चरण का मतदान जारी है। इस बीच प्रतापगढ़ स्थित कुंडा विधायक और जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के नेता रघुराज प्रताप सिंह उर्फ rajabhaiya भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खुलकर विरोध में आ गए हैं। वोटिंग के दिन rajabhaiya ने कहा है कि सिटिंग एमपी और बीजेपी उम्मीदवार विनोद सोनकर के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। इससे पहले rajabhaiya अपने समर्थकों को कौशाम्बी, इलाहाबाद और प्रतापगढ़ की तीन सीटों पर सपा को समर्थन के लिए कह चुके हैं। rajabhaiya की पार्टी जनसत्ता दल के नेताओं ने आधिकारिक तौर पर समाजवादी पार्टी का समर्थन किया है और सपा प्रत्याशी के समर्थन में सभाएं भी की हैं। कौशाम्बी से सपा प्रत्याशी पुष्पेंद्र सरोज rajabhaiya के इस समर्थन के चलते अपनी जीत अब पक्की मान रही हैं। बताते चलें कि बीते दिनों rajabhaiya ने भारतीय जनता पार्टी या सपा दोनों को समर्थन करने से इनकार कर दिया था। rajabhaiya ने अपने समर्थकों से वार्ता के बाद मीडिया को जानकारी दी थी कि उनके समर्थक और पार्टी के कार्यकर्ता जिसे चाहें उसे अपना समर्थन और मत दे सकते हैं। rajabhaiya ने सपा के साथ जाने के संकेत तभी दे दिए थे जब उनकी कौशाम्बी में सपा प्रत्याशी पुष्पेंद्र सरोज से मुलाकात हुई थी और सपा नेता के खिलाफ मानहानि का मुकदमा वापस लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी। माना जाता है कि rajabhaiya विनोद सोनकर से काफी नाराज हैं। विनोद सोनकर कौशाम्बी में बीजेपी प्रत्याशी हैं। प्रत्याशी बनाए जाने के बाद उन्होंने कुछ एक मौकों पर rajabhaiya के खिलाफ बयानबाजी की थी। हालांकि अब बीते दिनों केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान rajabhaiya से मिलने पहुंचे, तब विनोद सोनकर भी उनके साथ थे। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN9news।